जय श्री कृष्ण दोस्तों, कैसे हैं आप? अच्छी होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने घरों में खुश होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके YouTube channel Hare Krishna Vastu tips में, जहाँ मैं आपके लिए बहुत ही अचूक से उपाय लेके आती हूँ, जिसको करने से आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कैसी भी समस्या उससे आपको निजात मिल सकती है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, नौ दिन माँ के होते हैं नवरात्रों में, और इसमें अगर आपको छोटे छोटे से अचूक से उपाय कर ले तो आपके घर में हमेशा सुख समृद्धि, बरकत बनी रहती है। माँ का आशीर्वाद आप पे हमेशा बना रहता है, आपको कृपा दृष्टि प्राप्त होती है। अगर आपने इस नौ दिन में अगर ये उपाय नहीं करे हैं तो आप कभी भी किसी भी दिन आप इन उपाय को कर सकते हैं। तो आज मैं आपके लिए ऐसे ही उपाय लेके आई जिसको आप कभी भी किसी दिन भी कर सकते हैं। जैसे कि नवरात्रों के दिनों में हर एक दिन अगर आपके लिए क्षमता है और संभव है तो हनुमान जी को पान का बीड़ा जरूर अर्पण करें। अगर आप नहीं कर पा रहे तो कोई बात नहीं, आप किसी भी दिन इस पूरे नौ दिन में किसी भी दिन एक दिन आप हनुमान जी को जरूर से जरूर पान का बीड़ा अर्पण करें। जैसे कि नवरात्रों के बीच में अगर मंगलवार आ जाए तो उस दिन तो आपने अवश्य ही हनुमान जी को एक पान का बीड़ा अर्पण जरूर करना है। दूसरा, अगर आपके घर में अखंड जोत जल रही तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं जल रही तो कोई बात नहीं, आप किसी भी दिन किसी भी समय संध्या के समय आप आरती कर रहे हैं तो नौ जोत जला के आरती कर सकते हैं। अगर नहीं कर पा रहे तो कोई बात नहीं, आप सुबह शाम में तो दीपक जरूर प्रज्वलित करते होंगे अपने घर में नवरात्रों के दिनों में। तो जब आप दीपक जलाते हैं तो उसमें आप चार लौंग डाल दीजिए। अगर वो भी पॉसिबल नहीं है तो आप कपूर से आरती ज़रूर करें, बिल्कुल भी ना भूलें नवरात्रों में, इसलिए कि कपूर से आरती करने से और उसमें कपूर डाल के अंदर जब आप लौंग डाल देते हैं तो वो जो आरती करी जाती है इससे माँ तो प्रसन्न होती है, साथ में लक्ष्मी माता भी प्रसन्न होती है, आपके घर में हमेशा बरकत बनी रहती है। तो आपने जो दीपक प्रज्वलित करना है या कपूर की आरती करें उसमें चार लौंग डाल दीजिए, और चार लौंग जो आप बाद में आरती जो जोत आपकी ठंडी हो जाती है तो उस चार लौंग को ले जाके आप अपने घर के किसी भी पौधे के अंदर गाड़ दें। किसी भी टाइम आप ये कर सकते हैं। ये उपाय करने से आपके घर में माता लक्ष्मी कृपा दृष्टि बनेगी, आपके घर की जितनी भी आर्थिक तंगी वो सारी दूर हो जाएगी। तीसरा आपने करना है कि नौ दिन में किसी भी दिन आपने करना है कि एक लाल चुनरी लेनी है और पांच प्रकार के मेवे लेने हैं। आप सभी को पता है पांच प्रकार के मेवे अलग अलग लेने हैं, आप वो ले लीजिए और एक लाल रंग की चुनरी में बांध के अपनी मनोकामना बोलते हुए किसी भी देवी मंदिर चले जाइए। आपके घर के आसपास जो भी दुर्गा माता का मंदिर है वहां पे जाके माँ के चरणों में अर्पण करें, अपनी मनोकामना को बोले, आपकी जो भी मनोकामना है उसे माता रानी अवश्य पूर्ण करेंगी। चौथा आपने करना क्या, नवरात्रों के किसी भी दिन आपने किसी भी मंदिर में, आपके घर के आसपास जो भी मंदिर है वहां पे लाल झंडा जरूर लगा के आए। अगर आप किसी मंदिर में नहीं लगा पा रहे तो अपने घर की छत पे जरूर से जरूर लाल झंडा लगाएं। आपको मैं बता दूं कि जो झंडा लगाने से क्या होता है, जब ये झंडा हवा में उड़ता है तो आपके जीवन की जो समस्या वो भी दूर होती है और आप भी को मान प्रतिष्ठा सब कुछ प्राप्त होती है। तो आपने करना क्या है, इस नवरात्रि में किसी भी मंदिर में जाके, अगर दुर्गा माता का मंदिर है तो ठीक है, नहीं तो आप किसी भी मंदिर में जाके एक झंडा जरूर से जरूर अर्पण करके आए।
पांचवा आपने करना क्या है, देवी माँ को ताजे पान के पत्ते पर सुपारी और सिक्के रखकर ज़रूर चढ़ाएँ। जैसे कि अगर आप नौ दिन पूरे कर पा रहे हैं तो ठीक है, नहीं कर पाए तो आप किसी भी दिन आप माँ को करना क्या है, आप एक पान का पत्ता लें और उस पर आपने एक सुपारी और एक रुपए का सिक्का रख के माँ को अर्पण करना है और अपनी मनोकामना बोलनी है, जो भी आपकी मनोकामना। अगले दिन आपने वो जो एक रुपए का सिक्का और सुपारी चढ़ाई थी उसे आप लाल कपड़े में बाँध के अपनी तिजोरी में या आपका जो भी आप कोई गले में या आप जहाँ भी पैसा रखते हैं, अगर वहाँ रख रहे हैं तो ठीक है, आप अपने पर्स में भी रख सकते हैं। उस सुपारी को और एक रुपए के सिक्के को लाल कपड़े में बाँध के ज़रूर से ज़रूर अपने पास रखें। नवरात्रों में किसी दिन भी आप माँ को ये अर्पण कर सकते हैं। इससे आपके जो पर्स में हमेशा पैसे बने रहेंगे, आर्थिक तंगी जो है वो सारी दूर होगी। अगर कारोबार ठप हो चुका है या दुकान नहीं चल रही तो ये छोटा सा चूक सा उपाय इस नवरात्रों में किसी भी दिन आप कर सकते हैं। आप माँ दुर्गा को इस पूरे नौ दिन में अगर पॉसिबल है तो डेली के डेली आप मिश्री और इलायची का भोग लगाएँ। अगर नहीं संभव हो पा रहा तो किसी भी एक दिन ज़रूर से ज़रूर आप सात इलायची लें और मिश्री का भोग ज़रूर लगाएँ। सात इलायची गिन के लेनी है और फिर आपने उसमें मिक्स, मिश्री को मिक्स करना है और करके इसका भोग लगाना है और उसके बाद सभी को प्रसाद स्वरूप ये ग्रहण करना है। ये आप उपाय ज़रूर से ज़रूर इस नौ दिन के किसी भी दिन कर सकते हैं। अगर आपके घर में सुख समृद्धि नहीं है, बरकत नहीं है, बहुत ज़्यादा परेशान है कि उपाय करके थक चुके हैं तो इस नवरात्रों में आप क्या करें, कुछ सिक्के ले लीजिए, ग्यारह सिक्के ले लीजिए एक एक रुपए के और मखाने। उन्हें आप मिला के गरीब बच्चों में बांट दें, कन्याओं को दे दें या तो किसी भी ज़रूरतमंद को दान करें। इस तरह से अगर आपकी क्षमता वैसे आसान है, इसमें ज़्यादा कोई मुश्किल नहीं है, मखाने थोड़े से ढाई सौ ग्राम ले लीजिए, उसमें एक एक रुपए के ग्यारह सिक्के ले लीजिए, चाहे इक्कीस सिक्के लेके मिक्स करके आप किसी भी गरीब को, ज़रूरतमंद को दान ज़रूर करें। आठवां आपने करना क्या है कि जैसे कि कन्या पूजन किया ही जाता है नवरात्रों में तो जिस दिन भी आपके घर में कन्या पूजन अष्टमी या नवमी के दिन होते हैं, उस दिन आप ज़रूर से ज़रूर कन्या पूजन कर रहे हैं तो उन्हें दक्षिणा स्वरूप कुछ भी पैसे दें और लाल रंग की चुनरी ज़रूर से ज़रूर उन्हें भेंट स्वरूप दें। लाल रंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप गिफ्ट में जो भी उनको देना चाहते हैं, लाल रंग ज़रूर से ज़रूर किसी भी प्रकार से दें। तो अगर नहीं कुछ और ऐसा लाल रंग का दे पा रहे तो आप चुनरी ज़रूर उन्हें दें और दक्षिणा भी अवश्य दें। तो कन्या पूजन में इस बात का ज़रूर से ज़रूर ध्यान रखें। नवा आपने करना क्या है, इस दिन अगर आपके लिए संभव है तो नवरात्रि में किसी भी दिन अगर आपके लिए आपकी क्षमता है तो एक चांदी का सिक्का खरीद सकते हैं, वो ज़रूर लाएँ अपने घर में और उस उसकी पूजा आराधना करके उसे अपने आप तिजोरी में धन रखने के स्थान पे ज़रूर रखें। नहीं क्षमता है तो आप हाथी जैसे कि किसी भी पात्र धातु का बना हुआ हाथी हो वो ले लीजिए, कलश ले सकते हैं, दीपक या अगर घंटी, कोई भी आप किसी भी धातु की चीज़ें ज़रूर से ज़रूर इस नवरात्रों में खरीदें और अपने घर में ज़रूर ला के रखें। श्री यंत्र भी रख सकते हैं और ये ज़रूर करें और माता के चरणों में अर्पण करें। उसके बाद अब इनकी पूजा आराधना नियमित रूप से करें। जैसे आप श्री यंत्र अगर ला रहे हैं किसी भी धातु का बना हुआ तो आप इस नवरात्रों में किसी दिन भी ला सकते हैं, ला के उसकी पूजा आराधना करके उसे अपने तिजोरी में भी श्रीयंत्र को रख सकते हैं, अगर नहीं रखे तो आप अपने मंदिर में ही रख के उसकी नियमित रूप से पूजा आराधना अवश्य करें। तो ये छोटे छोटे से अचूक से उपाय हैं, नौ उपाय जिन्हें आप इस नवरात्रों में किसी भी दिन किसी भी समय कर सकते हैं। करने से आपके जीवन में कुछ ना कुछ तो परिवर्तन अवश्य आएगा। आपके घर की जितनी आर्थिक तंगी है वो दूर होगी, घर में सुख समृद्धि का वास नहीं तो वो अवश्य होगा। तो ये उपाय करने से आपके जीवन की समस्याओं का कुछ ना कुछ तो निवारण होता ही है। तो उपाय जब भी आप करें विश्वास और श्रद्धा के साथ करें, खाली मन के बहलाने के लिए ना करें। आपका विश्वास है, आपकी श्रद्धा है तो उपाय जरूर करें, इसलिए कि जो आपके जीवन में परेशानियां हैं तो वो ऐसे तो एकदम खत्म नहीं हो जाती, मगर इन उपायों से करने से भगवान की कृपा दृष्टि आपको प्राप्त होती है और कुछ हद तक ये परेशानियां कम भी हो जाती हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करते समय बेल के बटन को ज़रूर दबाएं जिससे कि मेरे चैनल की सारी नोटिफिकेशन आप तक अवश्य पहुंचे। और हाँ, कमेंट्स बॉक्स में जय श्री कृष्णा लिखना भी ना भूलें। आप मुझे आगे दीजिए, फिर आऊँगी इसी तरह के बहुत ही छोटे छोटे अचूक से उपाय के साथ में। जय श्री कृष्णा, जय माता दी।